हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Class 9 का एक महत्वपूर्ण मैथ है आपका, माध्य से रिलेटेड है। प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का माध्य आपको निकालने के लिए कहा गया है। तो सबसे पहले हम लोग अभाज्य संख्या के बारे में जानेंगे कि ये होता क्या है। देखो, जो अभाज्य संख्याएं होती है ना, अभाज्य संख्या वे वैसी संख्या होती है जो खुद से कटे, जो खुद से कट जाए और किसी से ना कटे, और किसी से ना कटे। ठीक है, एक बात इसमें छूट गई, खुद से कटेगा और वन से कटेगा, और किससे कटेगा, वन से कटेगा, यानी एक से कटना चाहिए। सॉरी आपको दिख नहीं रहा है। अभाज्य संख्या उसे कहते हैं जो खुद से कटे और एक से कटे, केवल एक से, और एक से कट सकता है और खुद से कटेगा, यानी वो स्वयं अपने आप से कटेगा, वो अभाज्य संख्या कहलाएगा। ठीक है, जैसे कि हम आपको कहें कि दो, दो एक ऐसा नंबर है जो उसको दो ही काट सकता है एक बार में, या नहीं तो एक का टेबल में दो बार में कटेगा। ठीक है, तो एक काट रहा है, दो काट रहा है। उसके बाद एक नंबर आता है आपका तीन, तीन को बताइए कोई और काटेगा, सिर्फ तीन ही काटेगा या तो एक काटेगा। इसके बाद आता है पाँच, पाँच एक ऐसा नंबर है जिसको सिर्फ पाँच काटेगा या तो फिर एक काटेगा। उसके बाद अगर हम बात करें बताओ तो कौन आ जाएगा, सात। सात भी एक ऐसा नंबर है जिसको केवल सात काटेगा या तो फिर एक काटेगा। अगर उसके बाद आप बोलेगा सर नौ ले लीजिए, नौ एक विषम संख्या है लेकिन नौ को तीन काट दे रहा है, एक भी काटेगा, नौ भी काटेगा, तीन भी काटेगा, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, वो स्वयं से कटेगा और एक से कटेगा और किसी से नहीं कटेगा। तो नौ को नहीं लेंगे। उसके बाद किसको ले लेंगे, ग्यारह को ले लेंगे। किसको ले लेंगे, ग्यारह को ले लेंगे। तो आपने यहाँ पर देख लिया कि दो तीन पाँच सात ग्यारह, एक दो तीन चार पाँच, तो प्रथम पांच अभाज्य संख्या आपको मिल चुकी है। इसी का हम लोग क्या निकालने वाले हैं, माध्य। और माध्य बराबर हम लोग फॉर्मूला लगाएंगे कि ट्रिक लगाएंगे। तो आप बोलोगे सर ट्रिक लगा दीजिए ना, वो वाला जिसमें हम लोग दोनों, दोनों तरफ से छांट देते थे, अब बीच वाला हम लोग का आंसर हो जाता था। तो नहीं बाबू रे, ऐसा नहीं होगा। हम लोग वो ट्रिक इसलिए लगाते थे कि उनका डिस्टेंस, उनका दूरी सेम होता था ना, उनका दूरी क्या होता था, सेम होता था। यहाँ पे दूरी क्या है, दो से तीन, एक का दूरी, तीन से दो, फिर दो का दूरी, पाँच से फिर, फिर दो का दूरी, फिर यहाँ पे ग्यारह हो गया, चार का दूरी। तो ये दूरी सेम नहीं है, इसलिए हम वो ट्रिक नहीं लगा पाएंगे। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, माध्य निकालेंगे फॉर्मूला से। तो माध्य बराबर क्या फॉर्मूला होता था, माध्य बराबर होता था सभी प्रेक्षणों का योग। क्या होता था, सभी प्रेक्षणों का योग, और बटा में होता था प्रेक्षणों की संख्या। तो सभी प्रेक्षणों को क्या करेंगे, जोड़ देंगे, दो प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस ग्यारह, सबको जोड़ दो। और नीचे संख्या क्या है, एक दो तीन चार पाँच, तो सबको जोड़ो, ग्यारह और सात अठारह, दो बीस और आठ अट्ठाईस, टोटल हो जाएगा आपका अट्ठाईस बटा पाँच। पाँच से काटोगे पच्चीस बार में जाएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस, यहाँ पे बचेगा तीन, पॉइंट दोगे तो हो जाएगा तीस, पाँच छक्के तीस, यानी फाइव पॉइंट सिक्स आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो आपका ये माध्य हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि सभी को समझ में आ गया होगा कि देखिए आप लोग इसको जो थोड़ा सा याद कर लेना। ठीक है, अभाज्य संख्या कौन कौन सी होती है इसको याद करना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है।
थोड़ा सा मैं अभाज्य संख्या आप लोगों को लिखवा दे रहा हूँ, इसको याद कर लेना। दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद आपका पाँच हो जाएगा, सात हो जाएगा, फिर उसके बाद आपका ग्यारह हो जाएगा, फिर तेरह हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा, फिर उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें उन्नीस के बाद फिर तेईस एक ऐसी संख्या है जो अभाज्य संख्या हो जाएगा, तेईस के बाद फिर आपका उनतीस हो जाएगा, उनतीस के बाद आपका इकतीस हो जाएगा, इकतीस के बाद अगर कोई होगा तो फिर सैंतीस हो जाएगा, सैंतीस के बाद अगर कोई होगा तो फिर आपका इकतालीस हो जाएगा, इकतालीस के बाद अगर कोई होगा तो तैंतालीस होगा, तैंतालीस के बाद अगर कोई होगा तो फिर सैंतालीस हो जाएगा, और सैंतालीस के बाद आप लोगों को याद नहीं करना है, इतना काफ़ी है, पचास के अंदर इतना हो गया, ठीक है, समझ रहे हो आप सभी। तो इतना सा आप लोग याद कर लेना। याद क्या करोगे, सिंपल सा बात है कि आपको ये देखना है कि एक से कटेगा और स्वयं से कटेगा, दूसरा अगर कोई उसको काट रहा है, दूसरा तीसरा, तो फिर वो नहीं होगा, ठीक है। ये विषम संख्या नहीं होती, आप लोग सोचते होंगे कि विषम संख्या होगा, विषम तो होता है लेकिन ऐसा विषम होता है जो खुद से कटेगा या तो एक से कटेगा, दूसरा कोई नंबर उसको नहीं काटेगा, ठीक है मेरे भाई, सभी को समझ में आ गया होगा। अब हम आपसे कहते हैं कि यदि वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा, WhatsApp group, Telegram group, Instagram group, सभी को ज्वाइन कर लेना। मेरा एक सेकंड चैनल भी है, उसको भी ज्वाइन करना, वहाँ पर भी आप लोगों को पढ़ाया जाता है। तो मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.